तीन साल बाद एक बार फिर मीडिया में भारत के मोस्ट वांटेट दाओद इब्राहिम के मरने की अटकले चरम पर है सोर्च के हवाले से रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि कोरोना संक्रमित होने के बाद दाओद और उसकी पत ने महजबीन उर्फ जूबीना जरीन को कराची मिलिटरी होस्पीटल में भरती कराया गया था और वहीं उसकी मौथ हो गई इस तदागतिक रिपोर्ट की कहीं से पुष्टी नहीं हुई है और होने की उमीद भी कम है वैसे दाउद की छोटे भाई अनिश ने सुक्रवार को दाउद के संक्रमीत होने की मीडिया रिपोर्ट को खारिज कर दिया था ऐसा नहीं है कि दाउद इब्राहिम के मरने की अटकले पहली बार आई है तीन साल पहले यानि 2017 में भी अप्रेल महिने में दाउद की मौत को लेकर ऐसी हित्ते जब होग फैले थी खबर फैले थी कि दिल का दवरा पढ़ने के बाद दाउद की मौत होगे मिया अंदंद के बेटे जुनेद और दाउद की बेटी महरुक की साल 2005 में शादी हुई थी आलाकि अंडरवर्ड के जानकार और दाउद से मिल चुके कई वरिष्ट पत्रकारे हमानते हैं कि पिछले कई सालों से उसे धम किया दीज आ रहे थी और वो कई सालों से उनको बिमारी अभी घेर रखे थी और उसकी तबियत बहुत अच्छी नहीं रहती थी दाउद को गैंगरीन जैसे खतरनाक बिमारी ने भी जकड रखा है दाउद मार्च 1993 में हुई बंबलाश का मास्टर माइन है भारत छोडने के बाद उसने पहली खाड़ी देशों में और उसके बाद पाकिस्तान में जाकर पेना ले दाउद इबराहिम का जन्म 27 दिसंबर 1955 को महराश्ट के रतनेगरी में हुआ था और उसके पिता सेक इबराहिम अली कासकर मुंबई पुलिस में हवालदार थे दाउद ने पठान गैंग के सभी गुर्गो और शर्वे गैंग को कंट्रोल में किया और फिर मच्तान के राजदीते में जाने से पुरी गैंग का जीमा दाउद के हाथों में चला गया इसके बाद उसका अंडर वर्ड में कद काफी बढ़ गया दुबही में शिफ्ट होने के बाद दाउद ने अपना बिजनेस बढानी का सोचा दाउद ने जहाज तोड़ने के बिजनेस पर दाउद लगाया जो अदेश में हतियार विस्पोट और पतिबंदित पदाद की तसकरी करने के लिए पुपियो करता था इसके बाद दाओ, ड्रक्ष, थसकरी और शटे के दुनिया में आगे शटे के दुनिया में आने के बाद वह कही के टोगे के साथ भी दिखा